आयातित तेल बन रहे मुसीबत। जी हाँ, लगभग दो ढाई महीने पहले सरकार द्वारा दो साल के लिए प्रत्येक वर्ष 20-20 लाख टन सोयाबीन डीगम और सूरजमुखी तेल का शुल्क मुक्त आयात करने की छूट दिए जाने के बाद से इन तेलों की सप्लाई चेन टूटने का खतरा है। स्थिति ये है कि इन खाद्य तेलों की आयात की मासिक मांग लगभग दो से ढाई लाख टन की है और सरकार की साल में 20 लाख टन के शुल्क मुक्त आयात की छूट के हिसाब से महीने में केवल लगभग एक लाख पैंसठ हजार टन खाद्य तेल का ही आयात किया जा सकेगा। देश में महीने के भीतर दो ढाई लाख टन की मांग के मुकाबले आयात अगर एक लाख पैंसठ हजार टन प्रति माह का होगा तो मांग और सप्लाई का एक बड़ा अंतर देखने को मिल सकता है। बाकी आयात के लिए सात रुपये किलो के हिसाब से शुल्क अदा करना होगा। ऐसे में कोई आयातक नए सौदे नहीं खरीद रहा है और आयात लगातार गिरता जा रहा है। इससे देश के देश को राजस्व की हानि तो हो ही रही है और दूसरी ओर खुदरा बाजार में अधिकतम खुदरा मूल्य की वजह से उपभोक्ताओं को भी भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। शुल्क मुक्त आयात होने के बावजूद खुदरा बाजार में उपभोक्ताओं को सोयाबीन रिफाइंड 25 से 30 रुपए लीटर और सूरजमुखी तेल के लिए 50 से 60 रुपए लीटर अधिक कीमत अदा करनी पड़ रही है। सरकार को खाद्य तेलों की सप्लाई चेन को बनाए रखने के लिए सोयाबीन डीगम और सूरजमुखी तेल के आयात की सीमा को पूरी तरह खत्म कर देना चाहिए या फिर पहले की तरह पाँच प्रतिशत का आयात शुल्क लगा देना चाहिए। बाजार जानकार मान रहे हैं कि इससे सप्लाई और डिमांड में कुछ सामंजस्य बिठाया जा सकता है। सूत्रों का कहना है कि मांग और सप्लाई का अंतर होने की वजह से शुल्क मुक्त खाद्य तेल के हिसाब से बाजार भाव तय हो जाने के बाद सात रुपये प्रति लीटर शुल्क अदायगी वाला आयातित तेल का खपना मुश्किल हो जाएगा। इससे तेल प्रसंस्करण करने वाली मिलों का कामकाज और स्थानीय किसान भी प्रभावित होंगे। सस्ते आयातित तेलों के आगे किसानों को अपनी उपज के कम दाम मिलने का खतरा उत्पन्न होगा। Bureau report, market times TV.